हे एवरीवन, आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे एंडोस्पर्म क्या होता है और इसकी डेवलपमेंट किस किस तरीके से होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं कि एंडोस्पर्म क्या होता है। तो जो एम्ब्रियो सैक में सेंट्रल न्यूक्लियस होता है वो जब फ्यूज हो जाता है तो उससे कहते हैं सेकेंडरी न्यूक्लियस। ये सेकेंडरी न्यूक्लियस जब मेल गैमेट से फ्यूज़ करता है, मेल गैमेट दो होते हैं, एक मेल गैमेट तो एक्सेल के साथ फ्यूज़ करता है, दूसरा मेल गैमेट सेकेंडरी न्यूक्लियस के साथ फ्यूज़ करता है। तो जब इन दोनों का फ्यूज़न होता है तो एक थ्री एन स्ट्रक्चर बनती है। सेकेंडरी न्यूक्लियस न्यूक्लियस हो गया टू एन और मेल गैमेट हो गया एन, इन दोनों ने मिलकर बना लिया थ्री एन स्ट्रक्चर। इस थ्री एन स्ट्रक्चर को बोलते हैं पैन, यानी कि प्राइमरी endosperm nucleus. ये प्राइमरी endosperm nucleus आगे जाकर एंडोस्पर्म का फॉर्मेशन करता है और ये एंडोस्पर्म ही एम्ब्रियो को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है और ये ट्रिप्लॉइड होता है एंजियोस्पर्म में। देखिए, एंडोस्पर्म जो होता है वो एम्ब्रियो के लिए मेन सोर्स होता है फूड का। एम्ब्रियो सारा के सारा फूड जो होता है वो एंडोस्पर्म से ही लेता है। ये एंजियोस्पर्म के लिए है, लेकिन जिम्नोस्पर्म में क्या होता है, उसमें जो एंडोस्पर्म होता है वो हैप्लॉइड होता है, यानी कि एन होता है, जबकि एंजियोस्पर्म में जो एंडोस्पर्म होता है वो ट्रिप्लॉइड होता है, थ्री एन होता है। अब हम पढ़ लेते हैं इसके टाइप्स कि एंडोस्पर्म के फॉर्मेशन किस किस तरीके से हो सकता है। तो एंडोस्पर्म का फॉर्मेशन तीन तरीके से हो सकता है, nuclear टाइप का, सेलुलर टाइप का और हिलोबियल टाइप का। तो ये कैसे कैसे होता है देख लेते हैं। सबसे पहले है nuclear टाइप का endosperm फॉर्मेशन। nuclear नाम से ही पता चल रहा है, इसमें हर डिवीजन के बाद न्यूक्लियस बनेंगे, सेल्स नहीं बनेंगी, यानी कि इसमें सेल वॉल का फॉर्मेशन नहीं होएगा। देखिए, इसमें जो फर्स्ट डिवीजन होता है और उसके बाद के जो सारे डिवीजन होते हैं उन सब में वॉल फॉर्मेशन नहीं होती है। मतलब कि पैन बन गया, यानी कि प्राइमरी endosperm nucleus, उसमें डिवीजन हुआ, डिवीजन से फर्स्ट दो सेल, दो न्यूक्लियस बनते हैं, तो न्यूक्लियस से चार न्यूक्लियस बनते हैं और सेल फॉर्मेशन इसमें नहीं होता जनरली, या फिर होता है तो वो एंड में जाकर होता है। और ये जो न्यूक्लियाई होते हैं वो फ्री रहते हैं साइटोप्लाज्म के अंदर और बाद में जाकर हो सकता है कि उनके बीच वॉल्स बन जाए और वो सेपरेट हो जाए और सेल्स बना ले। और इनके अंदर जो एंड में वॉल फॉर्मेशन होता है वो सेंट्रीपीटल होता है। सेंट्रीपीटल मतलब जो पेरीफेरी से स्टार्ट होता है और सेंटर की तरफ जाता है। इस तरीके के वॉल फॉर्मेशन को कहते हैं सेंट्रोपीटल। चलिए हम इसको डायग्राम की हेल्प से देखते हैं। देखिए, ये है एक एम्ब्रियो सैक। इसमें जब एग सेल ने मेल गैमेट से फ्यूज़ किया तो ये बन गया एम्ब्रियो, और जब बीच के सेकेंडरी न्यूक्लियस ने मेल गैमेट से फ्यूज़ किया तो ये बन गया three N pan primary endosperm nucleus. जब इसमें फर्स्ट डिवीजन हुआ तो इसमें दो न्यूक्लियस बने, इसमें और डिवीजन हुआ और न्यूक्लियस बन गई। इस तरीके से बहुत सारे डिवीजन के बाद ये बहुत सारे न्यूक्लियस बन गए, लेकिन इसमें वॉल का फॉर्मेशन नहीं हुआ, तो ये nuclear फॉर्म में ही प्रेजेंट है, इसलिए इसको बोलते हैं nuclear टाइप का एंडोस्पर्म। बाद में क्या होता है, ये न्यूक्लियस जो होता है वो पेरिफेरी की तरफ इकट्ठा हो जाते हैं और बीच में वैक्यूल रह जाती है और कुछ इस तरीके से अरेंजमेंट हो जाता है। सबसे पहले एंडोस्पर्म बनता है, उसके बाद एम्ब्रियो का डिवीजन होता है। क्यों? क्योंकि अगर एंडोस्पर्म बाद में बनेगा तो एम्ब्रियो न्यूट्रिशन किससे लेगा, इसलिए पहले एंडोस्पर्म का बनना ज़रूरी है ताकि एम्ब्रियो न्यूट्रिशन ले सके। जब इसमें डिवीजन होता है तो उसके साथ में एम्ब्रियो का भी डिवीजन होने लगता है ताकि एम्ब्रियो भी आगे ग्रोथ कर सके। अब ये देखिए, इस स्टेज में जाकर ये चारों तरफ न्यूक्लियस हो गए हैं और बीच में वैक्यूल बन गई है, और ये जो एम्ब्रियो होता है वो माइक्रोपाइलर एंड की तरफ होता है। बाद में इसमें वॉल फॉर्मेशन भी हो सकता है, तो वॉल फॉर्मेशन इसमें सेंट्रीपिटल टाइप का होता है। देखिए कैसे, देखिए जैसे ये सेल्स का अरेंजमेंट है, इसमें चारों तरफ न्यूक्लियस है, तो इसमें जो वॉल का फॉर्मेशन होगा वो इस तरीके से होगा। ये है एम्ब्रियो सैक, ऊपर है एम्ब्रियो, इसमें फर्स्ट डिवीजन हो गया है और इसमें पहले यहाँ पे वॉल फॉर्मेशन होगा पेरीफेरी पे, उसके बाद सेंट्रल पे चालू होगा। पहले पूरा पेरीफेरी पे हो जाएगा वॉल फॉर्मेशन, उसके बाद सेंट्रल पे होएगा। इस तरीके से ये पेरीफेरी से सेंट्रल की तरफ होता है, इसलिए इसको कहते हैं सेंट्रीपिटल टाइप का। तो इसमें जो वॉल फॉर्मेशन होता है वो सेंट्रीपिटल टाइप का होता है। देखिए इसमें कुछ इंपॉर्टेंट बातें जो हमें ध्यान में रखनी है। पैन यानी कि प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस जो नॉर्मली होता है जनरली वो एग सेल के जस्ट नीचे लोकेटेड रहता है और वो अपने फॉर्मेशन के तुरंत बाद ही डिवीजन करने लग जाता है, क्योंकि उसको एम्ब्रियो को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करना है। जब ट्रिपल फ्यूज़न होता है तो केवल स्पर्म का न्यूक्लियस फ्यूज़ करता है पोलर न्यूक्लियस के साथ, उसका साइटोप्लाज्म नहीं फ्यूज़ करता, यानी कि साइटोप्लाज्म एंडोस्पर्म फॉर्मेशन में पार्ट नहीं लेता। एंडोस्पर्म फॉर्मेशन में केवल और केवल मेल का न्यूक्लियस ही काम में आता है। जबकि जो पेन की मेम्ब्रेन होती है उसमें सेकेंडरी न्यूक्लियस और मेन न्यूक्लियस दोनों ही कंट्रीब्यूट करते हैं, यानी कि पेन की जो मेम्ब्रेन होती है वो मेल न्यूक्लियस और सेकेंडरी न्यूक्लियस दोनों की मेम्ब्रेन से मिलकर बनती है। सो ये कुछ नोट्स थे। अब हम देख लेते हैं नेक्स्ट सेलुलर टाइप का एम्ब्रियो सैक डेवलपमेंट।
तो सेलुलर टाइप के एंडोस्पर्म फॉर्मेशन में क्या होता है कि जो पहला डिवीजन होता है और उसके बाद के जो सारे डिवीजन होते हैं उनमें डिवीजन के बाद ही वॉल फॉर्मेशन का होने लगता है, यानी हर डिवीजन के बाद वॉल का फॉर्मेशन होएगा तो सेल्स का फॉर्मेशन हो जाएगा, तो पूरा एंडोस्पर्म सेलुलर टाइप का हो जाता है। और जो पहली वॉल बनती है फर्स्ट डिवीजन के बाद जो पहली वॉल बनती है वो जनरली ट्रांसवर्स होती है। और इसमें सेलुलर टाइप के एंडोस्पर्म में जनरली हॉस्टोरिया पाए जाते हैं। ये हॉस्टोरिया क्या होते हैं, कितने टाइप के होते हैं, ये हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। और जनरली हॉस्टोरिया सेलुलर टाइप के एंडोस्पर्म में पाए जाते हैं। चलिए इसका भी डायग्राम देख लेते हैं। ये देखिए, ये है एम्ब्रियो सैक, इसके अंदर ये एम्ब्रियो का फॉर्मेशन हो गया और ये है पेन है प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस जो कि ट्रिप्लॉइड होता है। इसमें डिवीजन हुआ, दो सेल बनी, पेन में डिवीजन हुआ है, अभी एम्ब्रियो में नहीं हुआ है। दो सेल बनी और इसके बीच में वॉल फॉर्मेशन हो गया है, यानी कि वॉल बन गई है, यानी कि दो सेल्स बन गई है। उसके आगे फर्दर डिवीजन होंगे, इस तरीके से सेल्स बन जाएंगे और डिवीजन होंगे, बहुत सारे सेल्स बन जाएंगे, एम्ब्रियो भी डिवीजन होना चालू हो गया है। और बाद में जाकर ये इस तरीके से पूरा सेलुलर कंपार्टमेंट बन जाता है और ये एम्ब्रियो होता है। तो इससे कहते हैं सेलुलर टाइप का एंडोस्पर्म, और सबसे ज़्यादा यही पाया जाता है ज़्यादातर फैमिलीज़ में, सेलुलर टाइप का एंडोस्पर्म। अब नेक्स्ट है हीलोबियल टाइप का एंडोस्पर्म। हीलोबियल टाइप का एंडोस्पर्म वो होता है, वो हीलोबियल ऑर्डर के मेंबर्स में मिलता है। हीलो, हीलोबियल मोनोकॉट का एक ऑर्डर है और इसके मेंबर्स में ही हीलोबियल टाइप का एंडोस्पर्म मिलता है। ये nuclear और सेलुलर टाइप के एंडोस्पर्म के बीच का इंटरमीडिएट है। इसमें जो पहला डिवीजन होता है उसमें वॉल फॉर्मेशन होता है और वो ट्रांसवर्स वॉल बनती है, ट्रांसवर्स ही सेलुलर में भी बनती है पहले डिवीजन के बाद। इसके बाद इसमें माइक्रोपाइलर चैम्बर बनता है और एक चैलेजल चैम्बर बनता है। चलिए इसको एक डायग्राम की हेल्प से हम देख लेते हैं। तो ये है हीलोबियल टाइप के एंडोस्पर्म का डेवलपमेंट। ये देखिए, सबसे पहले इसमें भी ये एम्ब्रियो सैक है, इसमें ये एम्ब्रियो बन चुका है और ये पेन है प्राइमरी endosperm न्यूक्लियस। इसमें डिवीजन हुआ, दो सेल बनी और पहला डिवीजन जो होता है इसमें सेलुलर टाइप का होता है, यानी कि इसमें वॉल फॉर्मेशन होता है। तो ये वॉल फॉर्मेशन बन गई दो न्यूक्लियस के बीच। ये है चैलेजल एंड और ये है माइक्रोपाइलर एंड। चैलेजल एंड जो होता है वो जनरली रिड्यूस होता है, छोटा होता है, और माइक्रोपाइलर एंड आगे जाके डिवीजन करता है और ये डिवीजन nuclear टाइप का होता है। इसमें आगे डिवीजन हुआ, ये देखिए यहाँ पे केवल न्यूक्लियस बना है, यहाँ पे सेल का फॉर्मेशन नहीं हुआ, जबकि नीचे सेल का फॉर्मेशन हुआ, इसलिए इसको इंटरमीडिएट टाइप कहते हैं हम, सेलुलर और nuclear के बीच का। ये आधा nuclear टाइप का होता है और आधा सेलुलर टाइप का होता है। बाद में ये सारे न्यूक्लियस बन गए हैं और ये नीचे वाला थोड़ा रिड्यूस होने लग जाता है। और इस तरीके से यहाँ पर बाद में भी न्यूक्लियस का, अ, सेल वॉल का फॉर्मेशन होने लगता है। इसमें भी सेंट्रीपिटल टाइप का होता है। ये देखिए पहले पेरीफेरी पे सेल वॉल्स बनी और बाद में सेंटर की तरफ बढ़ रही है और ये चैलेजल वाला ऐसे ही रह जाता है। इस तरीके के डेवलपमेंट को बोलते हैं helobial type of endosperm development. ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि इसमें पहला डिवीजन में तो वॉल फॉर्मेशन हुआ है, जबकि इसमें आगे के और जो डिवीजन होंगे उस वो nuclear टाइप का होंगे, फिर वो nuclear बनेंगे और ये जनरली माइक्रोपाइलर चैम्बर की तरफ होता है केवल। जब सेल वॉल का फॉर्मेशन होता है माइक्रोपाइलर चैम्बर में तो चैलेजल चैम्बर ऑलमोस्ट क्रश हो जाता है, यानी कि वो बिल्कुल रिड्यूस हो जाता है और एक वो डिसऑर्गेनाइज न्यूक्लियाई दिखाता है। चैलेजल चैम्बर में जो न्यूक्लियस होता है वो या तो अनडिवाइडेड रहता है, जैसा कि हमने देखा था, वो डिवीजन नहीं करता, या फिर अगर वो डिवीजन करेगा भी तो बहुत ही कम डिवीजन करेगा, एक या दो डिवीजन करेगा। तो ये था हीलोबियल टाइप का endosperm development. नेक्स्ट वीडियो में हम स्पेशल टाइप का endosperm development पढ़ेंगे कि जो नारियल पानी होता है उसके अंदर किस तरीके से एंडोस्पर्म होता है। जो हम नारियल में पीते हैं जो पानी होता है वो एंडोस्पर्म होता है, तो हम उसका डिवीजन पढ़ेंगे। आपको इस वीडियो में कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, या फिर अगर आपको किसी और टॉपिक की वीडियो चाहिए तो भी आप कमेंट कर सकते हैं। TheDkbotany को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.